और ऐसा उदाहरण रख देता हूं ताकि हमेशा के लिए बहस खत्म हो जाए। थितरई तो चलती रहेगी, बहस खत्म हो जाएगी। थितरई का तो कोई भगवान भी आ जाए तो खत्म नहीं कर सकते, मेरी क्या हैसियत, लेकिन बहस लॉजिकल बात खत्म हो जाएगी। राष्ट्रीय कौन मंच बताया अतीक जी ने, हम तो किसी से लड़ते ही नहीं, चलो उनकी बात मान लेते हैं, लेकिन ये सारे अंच मंच जब बने नहीं थे, क्या मेरे ख्याल से अतीक जी और इनकी उम्र के स्त्री पुरुष तब स्कूलों में पढ़ रहे होंगे केजी वगैरह में, तब शाहबानों का फैसला आया था। वो तो किसी मंच की मेंबर नहीं थी, वो तो आरएसएस में नहीं थी, वो तो राष्ट्रीय मंच और कौन कौन मंच में नहीं थी। तब इंद्रेश कुमार ने कुछ बनाया ही नहीं था। अब नहीं, अब नहीं, अब नहीं, ठीक बोलो तो तर्कपूर्ण बात बोलो ना। वो क्या मांगने गई थी, क्यों सारे मौलाना उसके खिलाफ खड़े हो गए? और इनको नहीं पता, ओवैसी को पता है, लेकिन वो चूंकि उनके अब्बा तब लोकसभा में थे ओवैसी के, लेकिन ओवैसी उसका उल्लेख नहीं करेंगे। त्रिपाठी जी सुनेंगे तो भविष्य के लिए अपनी पार्टी को सतर्क कर पाएंगे। जियाउर रहमान अंसारी यूपी वाले जानते हैं, त्रिपाठी जी वो मंत्री थे। क्या राजीव गांधी ने जब इनको आरिफ मोहम्मद को किनारे कर दिया, बदल पलटी मार ली, तो जियाउर रहमान को खड़ा किया, बोले ये कट्टर आदमी बोलेगा। जियाउर रहमान ने भारत के सर्वोच्च, मेरे एक एक शब्द जिम्मेदारी में ले रहा हूं, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को जिन्होंने फैसला सुनाया था शाहबानों में, उनके चीर हरण कर दिया पार्लियामेंट के भाषण में। क्या कोई माई का लाल क्यों नहीं बोला? क्यों? यही लोकतंत्र है, यही न्याय है। अब ध्यान दे रहे हो सब लोग, मैं शब्द यहां उद्धृत नहीं करना चाहता, मैं कर सकता हूं, मुझे स्मरण है क्या बोला था जियाउर रहमान अंसारी ने राजीव गांधी के नाम लेके जजेस के लिए। बात हो रही थी कि कार्रवाई करिए, सबसे पहले तो जियाउर रहमान को जेल में डाल देना चाहिए था। कैसे बोला? एक बात आई है, तथ्य सही रहे। इमरजेंसी के दौरान त्रिपाठी जी, मैं पुरानी बातों में नहीं जाऊंगा, भागलपुर मलियाना कई बार हो चुका, हाशिमपुरा, इतिहास में हमारे आपके कहने से नहीं बदल जाएगा ना, अतीक साहब के कहने से कुछ बदलेगा ना चेतना जी के कहने से बदलेगा, इतिहास तो घट गया। तुर्कमान गेट पर ये जो आज बुलडोजर के खिलाफ चिल्ला रहे हो ना आप सब लोग, क्या इसका आदिम संस्करण मालूम क्या था त्रिपाठी जी? हाँ ना, बोलते रहो तो आनंद आएगा। इसके पूर्वज मालूम कौन थे? प्रातः स्मरणीय संजय गांधी। क्या प्रातः स्मरणीय संजय गांधी? यहां तो बुलडोजर तब भी कोई कागज लेके चलता है, वो तो बिना ही कागज चला दिए तुर्कमान गेट पे, और जितने मुसलमान थे उनमें दे सटासट दे सटासट सब तहस नहस कर डाला। मेरी बात को इतिहास में जाके चेक कर लीजिएगा, गलत निकले तो मेरे ऊपर मुकदमा कर दें अतीक साहब या कांग्रेस। फखरुद्दीन अली अहमद थे राष्ट्रपति। अब फखरुद्दीन जी बेचारे ढीले आदमी, क्या उनसे रात में जबरिया दस्तखती करा लिए थे इमरजेंसी के। खैर, फखरुद्दीन अली अहमद ने चचा यूनुस को बुलाया। त्रिपाठी जी आप तो जानते हैं यूनुस चचा को, मोहम्मद यूनुस, आप उनका नेहरू परिवार से ये संपर्क भी जानते हो, मुझे बताने की जरूरत नहीं ना। क्या आप तो पुराने जानते हो, फिर आप पढ़ने लिखने वाले आदमी हैं। उन्होंने यूनुस को बुलाया, अल्लाह उनको जन्नत बख्शे दोनों लोगों को, और कहा कि मियां यूनुस ये क्या कहर का है, रोको। उनने कहा रोके नहीं रुकेगा। बोले क्यों? बोले साहबजादे का हुक्म है। क्या बोले? जो रोकने कहने जाएगा वो भी जिबह हो जाएगा। राष्ट्रपति का फिर ठीक हम सो जाते हैं। क्या हुआ था हमको पता नहीं। क्या किया था तुर्कमान गेट पर? मुसलमान को बुलडोजर के नीचे जमींदोज कर दिया था। और आप बता रहे हो UCC नहीं आना चाहिए, पीसीसी आना चाहिए, टीसीसी आना चाहिए। नहीं, राहुल गांधी कह रहे मुस्लिम लीग का ऐसा है, वो मुस्लिम लीग का, अरे तब वहां तुर्कमान में कौन सी लीग थी? कौन सी लीग थी? इतिहास बड़ा कुरूप होता है मित्र, बहुत कुरूप होता है। छद्म आवरण मत रखिए। अगर इनको पढ़ाने लिखाने की मंशा होती तो असम में, बिहार में, बंगाल में ये जनसंघ वाले कभी पार्षद नहीं हुए, केवल हुकूमत आपकी रही। श्री कृष्ण बाबू जनसंघ से थे, श्री कृष्ण बाबू बिहार के मुख्यमंत्री पहले नहीं ना, आपने वहां इनको सरसब्ज क्यों नहीं कर दिया? उत्तर प्रदेश में त्रिपाठी जी, मैं गली बंद कर देता हूं बहस में। एक और निवेदन करता हूं, आपने कहा पूर्वी पाकिस्तान के लोगों ने गड़बड़ कर दिया इसलिए हम इनको उन्नति नहीं कर पाए। त्रिपाठी जी, उत्तर प्रदेश तक तो पूर्वी पाकिस्तान की फोटो भी नहीं आई थी क्या? और कल्याण सिंह पहले आदमी थे जब भाजपा का वहां सरकार आई, उससे पहले उत्तर प्रदेश के मुसलमानों का हिसाब किताब ठीक क्यों नहीं हो गया?
कम से कम उन्हीं को सरसब्ज कर देते, कारोबारी हो जाते, उनके कोल्ड हो जाते, उनके कारखाने हो जाते, वो बड़े हाई प्रोफेसर आलिम हो जाते, इतने कर देते। गोविंद बल्लभ पंत से देखिए, और ये बात मुस्लिम लीग और बाकी नए नए उम्र के लोगों को भी देख लीजिए, गोविंद बल्लभ पंत से नारायण दत्त तिवारी तक उन्नीस सौ नाइनटीन एट्टी नाइन तक अविच्छिन्न रूप से कांग्रेस रही कि नहीं रही उत्तर प्रदेश में? मुसलमान को सरसब्ज क्यों नहीं बनाया? ये गोल गोल मत करिए ना, मसला ये नहीं, आप कोशिश के लिए समय नहीं मांग रहे ना, मुद्दा को टालने के लिए समय चाहते हैं कि जन जागरण करेंगे। और मुझे अच्छा लगेगा जो आरंभिक जानकारी आ रही है वो इस बात की भी आ रही है कि इसी कॉमन सिविल कोड में एक एनेक्शर जनसंख्या पर भी होगा। अभी तक की जानकारी ये है, क्या वो और भी अच्छा है, सोने में सुहागा है। भाई डॉक्टर, समझदार अस्पताल डॉक्टर कहता है कि आपके दो तरफ है पथरी, तो वो कहता दोनों का ऑपरेशन करा लो, एक से लाभ नहीं होगा क्या? तो UCC विद पॉपुलेशन कंट्रोल ये काम करेगी क्या? UCC विदाउट पॉपुलेशन कंट्रोल भी काम नहीं आएगा। इसलिए अगर ऐसी कोशिश है तो इस कोशिश के मुंह में घी शक्कर। भारत में जनसंख्या नियंत्रण का कानून होना ही चाहिए। मोहम्मद अतीक भाई ने कहा कि मुसलमानों का मताधिकार, हाँ हाँ, कुछ सुझाव UCC को लेकर जो आए हैं जनसंख्या वाले, मैं बता दूं ये बात, जनसंख्या वाले क्लॉज में, उसमें देश में कुछ लोगों ने ये भी मांग की कि जिसके भी मुसलमान नहीं है वो, जिसके भी एक समय सीमा के बाद से दो या दो से अधिक संतान हो उसके वोटिंग राइट को छीन लिया जाए, लेकिन वो सुझाव किसी को समझ नहीं आता। ठीक, हाँ इतना जरूर है एक कट ऑफ ईयर के बाद जिसके दो से ज्यादा बच्चे होंगे, वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, नवबौद्ध हो, पारसी हो, जैन हो, कोई हो, अगला हो, पिछड़ा हो, ओबीसी हो, दलित हो, ब्राह्मण हो, कोई, उसको सरकारी सुविधाओं का लाभ नहीं मिले। ऐसा कानून आ सकता है, मैं अभी से बताए दे रहा हूं, अपना अपना मन तैयार कर लो। क्या पुराने वालों को संकट नहीं, नए के लिए बता रहा हूं। अतीक साहब, उसमें दो चार दिन का हाय हल्ला होगा, लेकिन कानून तो लागू हो ही जाएगा। फिर ये वृद्धावस्था पेंशन, फलाना पेंशन, ढिकाना पेंशन, ये जो सामाजिक कल्याण की तमाम योजनाएं होती सरकारों की, वो नहीं मिलेंगी। और कोई आपसे कुछ नहीं कहेगा, ऐसा नहीं दरोगा आके कुछ बोलेगा, नहीं त्रिपाठी जी, सरकारी सुविधाएं नहीं मिलेंगी। ठीक बात, फेयर इनफ।
सरकारी सुविधाएँ चाहते हैं, बच्चे दो दो रखिए, मुसलमान हो तो भी और हिंदू हो तो भी। और एक बात प्रशांत ने बात ठीक कही थी, इस देश में केवल मुस्लिम ही अल्पसंख्यक नहीं, और दूसरे संदर्भों में देखें तो मुस्लिम तो आ, उतनी बड़ी आबादी है हमारे भारत की, दूसरे नंबर की सब सर्वाधिक आबादी है कि उसको अल्पसंख्यक कहना भी गलत लगता है मुझे। अल्पसंख्यक जैन है, बौद्ध है, पारसी है। पारसी और मुस्लिम बराबर है क्या? नहीं ना। असली अल्पसंख्यक वो है त्रिपाठी जी, मुस्लिम तो हमारे छोटे भाई हैं, ये अल्पसंख्यक क्यों कहते हो इनको? जम्मू कश्मीर में भी मुसलमान अल्पसंख्यक, बताइए, ऐसी बात कहते हो सब लोग। किशनगंज जिले में भी मुसलमान अल्पसंख्यक, मालदा में भी मुसलमान अल्पसंख्यक नहीं, रामपुर में भी मुसलमान अल्पसंख्यक, जहां आजम खान साहब ताल ठोक के कहते हैं कि भाई साहब पचपन फीसदी तो मुसलमान है यहां लिखत पढ़त में, क्या? इसलिए अल्पसंख्यक के विवाद में मैं नहीं पड़ना चाहता। मुसलमानों को अल्पसंख्यकवाद से बाहर आना चाहिए। और एक बात मैं कहूंगा अतीक भाई से भी और सबसे, प्रधानमंत्री देश का होता है मित्र, और उसको देश की जनता चुनती है। मर्यादा की सीमा जरूर होनी चाहिए। हम इंदिरा जी के बहुत सारे फैसलों से सहमत नहीं, लेकिन इंदिरा जी के व्यक्तिगत मसलों पर चर्चा नहीं कर सकते हम। हम जवाहरलाल जी के कुछ फैसलों से सहमत नहीं होंगे, लेकिन ऐसी मूर्खता नहीं करते हम। वो इस देश के प्रधानमंत्री रहे, चुने हुए प्रधानमंत्री। एक बात आई थी कि किसी ने कुछ कह दिया, अतीक भाई ने कहा कि उसको खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं की, प्रशांत से कह रहे थे। मैं तो कहूंगा कि राजनीतिक मतभेद, सामाजिक मतभेद अपनी जगह, धार्मिक मतभेद अपनी जगह, लेकिन आप भारत के निर्वाचित प्रधानमंत्री के को लेकर अगर इंटेंशनली कुछ ऐसा कह रहे हैं जो अवमानना है, तो फिर कार्रवाई उस पर भी होनी चाहिए ना। तर्क रखने के लिए अभद्रता का आवरण नहीं लेना चाहिए। हाँ, अच्छी बात कहिए, तर्क मजबूती से कहिए, कौन रोकता है? हम तो जिन्ना के बारे में भी ऐसी वैसी बात नहीं बोलते, छोड़िए, जाने दीजिए। क्या विभाजन तक रहते हैं कि भाई जिन्ना ने विभाजन कराया, वहीं तक रहते हैं, जा सकते हैं उसके दाएं बाएं, नहीं जाते। त्रिपाठी जी, इस बात, इस मर्यादा का पालन होना चाहिए, क्योंकि एक बार मर्यादा खंडित हो जाएगी तो बड़ी सामाजिक क्षेत्र की, राजनीतिक क्षेत्र की कोई मूर्ति बचेगी नहीं। ये तरीका ठीक नहीं।
UCC पर बहस है, UCC पर बहस करिए ना, अपनी तकलीफ बताइए, सपोर्ट करते हैं सपोर्ट करिए, विरोध करते हैं विरोध करिए, लेकिन ये भाव ठीक नहीं। अगली बार जनता आपको चुन के भेज दे, आपके पसंद के आदमी को भेज दे, तो भी वो भी सिर माथे होगा। मैं जवाहरलाल जी से लेके और नरेंद्र भाई मोदी तक सबको भारत का प्रधानमंत्री मानता हूं और इसलिए सबके प्रति सम्मान का भाव रखता हूं। ये बात जान लीजिए। धन्यवाद।